Welcome friends, पिछले भाग में हम ऑक्सीजन के जो सोर्स है M G P S, P S A, concentrator और cylinder के ऊपर बात किए थे। इसी भाग में हम ventilator एंड oxygen cylinder में कितना ऑक्सीजन है उसको कैसे कैलकुलेट करें, कितना देर तक वो यूज़ कर सकता है, उसके ऊपर वीडियो लेके आए हैं। पहले बात, cylinder का टाइप कितना हो सकता है। पहले जो क्लासिफिकेशन था cylinder A B C D ऐसे के नाम से जाना जाता था, लेकिन अभी ये थोड़ा मॉडर्न मेथड में एम उसके बाद कुछ नंबर लेके वो क्लासिफिकेशन आया है। एम मतलब मेडिकल ऑक्सीजन एंड जो नंबर है वो थोड़ी आ, कितना ऑक्सीजन है क्यूबिक मीटर में वो डिनोट करने के लिए लाया है। जैसे देखिए एम टू मतलब इसका cylinder का कैपेसिटी है फोर्टी लीटर्स ऑक्सीजन। ऐसे करके एम फोर मतलब ए, उसका कैपेसिटी है one fourteen litre of oxygen. ऐसे करके एम सिक्स मतलब बी, पहले वाला था बी, वो one sixty five litres oxygen. ऐसे करके आ, ऐसे करके D four twenty five capacity oxygen इतना लीटर होगा। ऐसे करके क्लासिफिकेशन है। अभी देखिए एक cylinder जैसे ए cylinder ए अगर कॉन्टीन्यूसली यूज़ किया जाए तो कितना टाइम तक ये cylinder यूज़ कर सकता है, फ्लो रेट के ऊपर डिपेंड करता है। अगर flow rate one litre per minute है तो ये cylinder one point five four hour तक यूज़ कर सकता है। Flow rate two litre per minutes हो गए तो ये जीरो पॉइंट सिक्स आवर तक यूज़ कर सकता है। ऐसे करके ये वैल्यू यहाँ पे मेंशन हुआ है, आप देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये कैसे निकाला जाता है उसके ऊपर थोड़ी बात करेंगे। देखिए अगर एक cylinder समझिए डी और ई what ever it is, इसका कैपेसिटी है थाउजेंड लीटर्स, मतलब एक cylinder में थाउजेंड लीटर्स ऑक्सीजन है। अगर डॉक्टर साहब प्रेस्क्राइब किया three litres per minute flow rate दे के एक patient को ये cylinder दे रहे हैं तो कितना देर तक ये cylinder चलेगा। देखिए पहले बात है ये जो फ्लो रेट है इसको लीटर्स पर आवर में कन्वर्ट करना है। सो कैसे करेंगे, हम लोग जानते हैं एक hour equal to sixty minutes. So मतलब क्या हुआ, थ्री इंटू सिक्सटी इसको मल्टीप्लाई करने से जो आएगा वन एट्टी लीटर्स पर आवर, ठीक है। क्योंकि मिनट में जो चलता है आवर में उससे ज़्यादा चलेगा, इसलिए सिक्सटी दे के इंटू करना है, डिवाइड नहीं, ठीक है। So three litres per minute equal to one eighty litres per hour. अभी देखिए कितना देर तक चलेगा, cylinder का जो कैपेसिटी यहाँ पे thousand litres divided by flow rate litres per hour. So अभी क्या हुआ, ये डिवाइड करके जो आएगा फाइव पॉइंट फाइव फाइव, उसके बाद ये आवर, ठीक है। सो लीटर लीटर कट गया, आवर जो है पर आवर था वो ऊपर में चला आया। सो ये हुआ five point five five hours. इसका मतलब ये हुआ एक cylinder जिसका कैपेसिटी था थाउजेंड लीटर्स, वो अगर three litres per minute flow rate में चले तो five point five five hours तक एक पेशेंट को कॉन्टिन्यूअस फ्लो में रहेंगे तो दे सकता है, ठीक है। अगर थोड़ी देर तक बीच बीच में रुक गए तो ये टाइम और भी ज़्यादा होगा, ठीक है। लेकिन कॉन्टिन्यूअस फ्लो रेट का जो टाइम है वही आपको निकालना है। अभी देखिए ये cylinder का जो कैपेसिटी है वो कैपेसिटी फिक्स नहीं रहता है, इसलिए ये जो कैलकुलेशन दिया गया, अगर आपको ये वैल्यू राइट वैल्यू आपको पता है तो ये कैलकुलेशन सही है, लेकिन क्या होता है cylinder का कैपेसिटी सही नहीं रहने से ये कैलकुलेशन एरर भी हो सकता है, इसलिए एक रेक्टिफाइड मेथड लाके आया है, वो समझिए। पहला स्टेप में क्या है, स्टेप वन में आपको देखना है cylinder का प्रेशर कितना है। प्रेशर गेज में ये पता चल जाएगा, अगर नहीं पता चले तो जो सप्लायर है उससे पूछ लीजिए। उसके बाद उसका जो प्रेशर रहेगा, सपोज इसका प्रेशर है X, X P S I, P S I मतलब प्रेशर पर स्क्वायर इंच, ठीक है, पाउंड पर स्क्वायर इंच। उसके बाद क्या होगा, एक्स मतलब X minus two hundred, so जो वैल्यू आएगा उसको वैल्यू लेना है, तो X minus two hundred P S I. इसको क्या करेंगे, उसके बाद X minus two hundred value को ये सिलिंड्रिकल जो कांस्टेंट है उसको से मल्टीप्लाई करना है। इसका वैल्यू दिया गया है, अगर डी टाइप cylinder है सो इसका वैल्यू है जीरो पॉइंट वन सिक्स, ऐसे करके ये कांस्टेंट आपको मिल जाएगा, ठीक है। एक एग्जाम्पल दिया जीरो पॉइंट वन सिक्स, तब मतलब क्या हुआ, X minus two hundred into zero point one six. अभी ये जो वैल्यू हो गया इसका एक cylinder में इतना ऑक्सीजन ही है, ठीक है। एक रेक्टिफाइड और corrected value of oxygen present in a cylinder, ठीक है। अभी क्या हुआ, अभी पहले से जो बोला x minus two hundred into zero point one six, इसका बन गया capacity divided by flow rate, जितना बोलेगा। जैसे यहाँ पे अगर समझिए इस वैल्यू में, इस वैल्यू में क्या होगा, x minus two hundred into zero point one six by one eighty, जो वैल्यू आएगा वो आएगा, ठीक है। सो ऐसे करके आप लोग निकल सकते हैं, बहुत ईजी मेथड है। अभी देखिए एक डिस्क cylinder जितना कैपेसिटी अभी डिस्कस किया, एक लीटर पर मिनट फ्लो रेट में चलेगा five point three three hours, ठीक है। जैसे करके थाउजेंड लीटर्स का इसका कैपेसिटी अगर है तो, जो अभी दिखाया। उसके टू लीटर्स पर मिनट में ये चलेगा two point six six seven hours, three litres per minute में चलेगा वन पॉइंट सेवन सेवन, ऐसे करके फाइव लीटर्स पर मिनट में चलेगा one point zero six six hours. So ये वैल्यू आप खुद ही निकल सकते हैं, बहुत ही ईजी मेथड है अभी जो समझे।
अभी देखिए ऑक्सीजन लेवल जो हमारा बॉडी में है उसका वैल्यू 92% से ऊपर ही रहता है। अगर इसके नीचे में आ जाता है तो हमारा बॉडी डेंजर जोन में आ जाते हैं, तो उसके लिए ऑक्सीजन देना पड़ेगा। ये ऑक्सीजन कैसे देंगे? वेंटिलेटर यूज़ करके दे सकते हैं। वेंटिलेटर क्या है? एक मशीन है जो पेशेंट ब्रीथ नहीं कर पा रहा है, उसके लिए ये मशीन द्वारा उसको लंग्स में ऑक्सीजन देंगे और कार्बन डाइऑक्साइड उसको बॉडी से निकालने में हेल्प करेगा। ठीक है, ये मशीन देखिए ऐसे करके दिखता है वेंटिलेटर। यहाँ पे ऑक्सीजन ये पाइप से निकलता है। इस ऑक्सीजन को पहले मॉइस्ट किया जाता है डिस्टिल वाटर देके यहाँ से, उसके बाद ये पाइप से यहाँ से निकल आता है। आने के बाद यहाँ पेशेंट को नोज से और आ, आ, जो माउथ है उसमें से ये ऑक्सीजन दे के फिर जो कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है यहाँ से वो यहाँ से लेके बाहर में दे देता है। अभी देखिए ये ऑक्सीजन देने के लिए टू मेथड्स है। एक है नाक से देता है जो बोलता है नेसोगैस्ट्रिक ट्यूब, ये है नॉन इन्वेसिव मेथड। और एंडोट्रेकियल ट्यूब जो है वो माउथ से देता है, उसको बोलता है इन्वेसिव, इसको बोलता है आ, आ, इसको बोलता है नॉन इन्वेसिव मेथड और इसको बोलता है इन्वेसिव मेथड। ठीक है, वो बाद में थोड़ी डिटेल्स में बोल रहे हैं। ठीक है, अभी देखिए नॉन इन्वेसिव मतलब जो शॉर्ट टाइम के लिए यूज़ होता है और उसको पेशेंट को कुछ सर्जरी का ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही आ, मास्क और सिमिलर डिवाइस दे के दे देते हैं। लेकिन जब पेशेंट को ज़्यादा दिन तक के लिए वो देना पड़ता है ऑक्सीजन, तभी एंडोट्रेकियल ट्यूब और रेलिंजियल लैरिंजियल ट्यूब जो है मास्क वो दे के उसको यूज़ करना पड़ता है। सो इसलिए इन्वेसिव मेथड लॉन्ग टर्म के लिए है और non invasive method short term के लिए यूज़ होता है। अभी देखिए पेशेंट को जब वेंटिलेशन में रखा जाता है वो क्या कुछ खाना खा सकता है और कुछ पी सकता है, ड्रिंक कर सकता है? आंसर है नहीं। तो ये कैसे चलता है, उसको न्यूट्रिशन कहाँ से मिलता है? इसका आंसर है आर्टिफिशियल न्यूट्रिशन उसको दिया जाता है स्मॉल ट्यूब नोज से द्वारा ट्यूब फीडिंग करके। ठीक है, अभी देखिए कितना देर तक वेंटिलेशन आप यूज़ कर सकता है। जैसे फ्यू आवर्स से ले तक थ्री वीक्स तक आप यूज़ कर सकते हैं। और जैसे पहले बोला शॉर्ट टर्म के लिए non invasive method and long term के लिए इन्वेसिव मेथड यूज़ किया जाता है। अभी देखिए क्या रिस्क फैक्टर है वेंटिलेशन करने से। वेंटिलेशन करने से पेशेंट का जो किडनी है उसको थोड़ी आ, उसको थोड़ी इंजुरी हो सकता है। सो इसलिए ये दिमाग में रहना चाहिए उसका पेशेंट का जो वेंटिलेशन में आ रहा है उसको किडनी का स्टेटस क्या है वो थोड़ी चेक करना पड़ेगा। ठीक है, अभी देखिए कैसे पता चलेगा वेंटिलेशन जब हो रहा है एक पर्सन का वो जिंदा है कि नहीं। देखिए वेंटिलेशन में हम लोग मशीन द्वारा उसको ऑक्सीजन दे रहे हैं, ठीक बात है, लेकिन पेशेंट का जो हार्ट है उसको अपने आप ही चल रहा है, उसके ऊपर वेंटिलेशन का कोई इन्फ्लुएंस नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, वो जो मॉनिटर देख रहे थे वहाँ पे या मॉनिटर में देख के उसका जो हार्ट का जो एक्टिविटी है वो पता चल जाएगा। अगर वो ज़ीरो हार्ट रेट हो जाए, स्ट्रेट लाइन हो गया मॉनिटर में, उसका मतलब वो पेशेंट और जीवित नहीं है, वो मर गया। ठीक है, so up to this today, thank you for your patience time.